हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं हूं Sunita, viral recipe check channel में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे ब्रेड का टेस्टी नाश्ता। आज हम मिनटों में झटपट बनने वाले bread toast बनाकर तैयार करेंगे, जो खाने में टेस्टी और हेल्दी भी है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। तो आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। bread toast बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बाउल लेंगे और बेसन का घोल तैयार करेंगे। मैंने यहाँ पर सिर्फ डेढ़ चम्मच बेसन लिया है, ज़्यादा बेसन नहीं लेंगे। अगर आपके पास कोई सब्जियाँ हैं तो वो सब्जियाँ भी इसमें डाल सकते हैं। तो अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे या थोड़ा सा मैं इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। थोड़ा सा हम इसके अंदर हल्दी पाउडर डालेंगे जिससे इसका कलर अच्छा आएगा और स्वाद के अनुसार हम इसके अंदर नमक डाल देंगे। थोड़ा सा हम इसके अंदर काला नमक डालेंगे और थोड़ा सा हम इसके अंदर जीरा डाल देंगे। तो अब हम इसमें कुछ सब्जियां डालेंगे। अगर आपके पास कोई भी सब्जी है तो इसमें डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर एक कटा हुआ, बारीक कटा हुआ टमाटर डाल रही हूँ। थोड़ी सी हम इसके अंदर धनिया डालेंगे, हरा धनिया, और थोड़ी सी एक हम इसमें कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। मैं यहाँ पर इतनी ही डाल रही हूँ, आप चाहें तो आलू प्याज कुछ भी डाल सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर बेसन का ना तो बिल्कुल पतला और ना ही गाढ़ा, बिल्कुल मीडियम साइज़ का गोल बनाकर तैयार कर लें, जो ब्रेड के अच्छी तरह से चिपक जाए सब्जी के समेत। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम अच्छा सा इसका गोल तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए ये बेसन का गोल अच्छे से बनकर तैयार हो गया है। इसी थिकनेस के साथ आपको बनाना है। अब हम इसके लिए ब्रेड ले लेंगे। मैंने यहाँ पर चार ब्रेड लिए है। अब हम बेसन का गोल लेंगे और उसके अंदर ब्रेड को डिप करेंगे। डिप करके ब्रेड को काफ़ी देर तक नहीं रखना है, सिर्फ डिप करना है। एक तरफ से डिप करके फिर दूसरी तरफ से डिप करेंगे और निकाल लेंगे। तो ये जब तक डिप हो रहा है, डिप करने के साथ साथ ही हम तवे को गर्म कर लेंगे और इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल डालेंगे। आप चाहें तो इसे घी में भी बना सकते हैं। ऑयल डालकर थोड़ा सा इसे गर्म कर लेंगे। तो तवे पर तेल डालकर हमने गर्म कर लिया है और जो ब्रेड है अब इसके ऊपर रख देंगे और इसे एक दो मिनट तक एक साइड से पकाएंगे। थोड़ा सा हम किनारे पर तेल लगा देंगे। इससे क्या होगा कि ये नीचे चिपकेगा नहीं। ये रेसिपी ऐसी है कि झटपट और मिनटों में बनकर तैयार हो जाती है और बच्चों को बहुत पसंद आने वाली है। अगर आपके बच्चे सब्जियां नहीं खाते हैं तो ये सब्जियां खिलाने का सबसे अच्छा तरीका है। तो अब हम इसके ऊपरे साइड भी थोड़ा सा तेल लगा देंगे और दो मिनट धीमी आंच पर पकाएंगे जिससे बेसन अच्छी तरह से पक जाए। तो ये हमारा एक साइड से पककर तैयार है। अब हम इसे फोल्ड कर देंगे और फोल्ड करके इसे अच्छे से पका कर तैयार कर लेंगे।
तो यहाँ पर देखिए हमारे bread toast अच्छे से बनकर तैयार हो गए हैं। इसी तरह से हम सारे bread toast बनाकर तैयार कर लेंगे। ये झटपट और मिनटों में बनने वाली रेसिपी है। ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। इसे बच्चे तो बहुत ही खूब पसंद करने वाले हैं। एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.